नमस्कार, मैं सरोजनी पांडे स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल SARASWATI GANGA EDU में। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मेहनत से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो जैसे कि मैं मेहनत से पढ़ाई कर रहे होंगे कहती रहती हूँ, तो आप लोगों को भी मेहनत ही करना चाहिए। आप लोगों के लिए ही मैं कामना करती हूँ कि आप लोग मेहनत से पढ़ें। तो मेहनत ज़रूर कीजिए, मेहनत करके ही पढ़िए। जैसे कि हम लोग पढ़ रहे हैं उपसर्ग, शब्द रचना के अंतर्गत उपसर्ग पढ़ रहे हैं। उपसर्ग में हमने संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग पढ़ लिए हैं, और यानी कि संस्कृत माने तत्सम उपसर्ग, तद्भव उपसर्ग, और कुछ ऐसे उपसर्ग हमने पढ़े हैं जो कि हैं तो संस्कृत के, लेकिन सामासिक प्रक्रिया में ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग किए जाने की वजह से वह हिंदी में आ गए हैं और हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें भी हमने देख लिया है। इस वीडियो में मैं आपको अंग्रेजी के उपसर्ग पढ़ाऊंगी। हाँ सॉरी, आगत उपसर्ग हम पढ़ रहे थे, वो सारा पढ़ करके हम आगत उपसर्ग पढ़ रहे थे। आगत उपसर्ग में हमने उर्दू के उपसर्ग देखे देखे हैं, पढ़े हैं, जिसकी संख्या है उन्नीस, यानी कि उर्दू के जो उपसर्ग हैं वह उन्नीस उपसर्ग हैं, ठीक है। यानी कि इसकी एक मैंने मैं बताती रहती हूँ हर वीडियो में कि जिस भाषा का शब्द होता है उसी भाषा का उपसर्ग लगता है। उपसर्ग कोई भी शब्द हो उसमें अगर उपसर्ग लगा है तो जिस भाषा का शब्द होगा उसी भाषा का उपसर्ग लगा हुआ होगा उसमें, वो आपको डाउट नहीं होना चाहिए जरा भी, ठीक है। यानी कि सूर्य लिखा हुआ है तो सूर्य में, सूर्य के साथ यदि कोई उपसर्ग लगता है तो वह जो है संस्कृत का ही लगेगा, क्योंकि सूर्य शब्द जो है वो संस्कृत का शब्द है। ऐसे ही हिंदी का शब्द है तो हिंदी का उपसर्ग लगेगा, विदेशी शब्द है तो विदेशी उपसर्ग लगेगा, ठीक है। तो हमने उर्दू का तो पढ़ लिया है, अरबी फारसी के के जो मूल शब्द होते हैं उसमें जो है उर्दू के उपसर्ग लगते हैं, ठीक है ना। तो आज मैं आपको लो, आप लोगों को अंग्रेजी के शब्द पढ़ाऊंगी, अंग्रेजी के उपसर्ग पढ़ाऊंगी कि अंग्रेजी के उपसर्ग कौन-कौन से हैं जो हमारी हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। और मैंने कई सारे पेपर में देखा है, ये पूछे भी गए हैं, तो इसलिए मैंने इसे पढ़ाना उचित समझा है। तो देर न करते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ, देखते हैं बोर्ड पे हमने क्या लिख रखा है। ये अंग्रेजी के उपसर्ग हैं, ठीक है। अंग्रेजी वही आगत उपसर्ग या विदेशी उपसर्ग आप सभी जानते हैं, ठीक है, उसी के अंतर्गत है ये। पर मैंने इसका अलग से वीडियो बनाया है कि उसमें ना मिलाऊं, ठीक है, है आगत उपसर्ग में ही विदेशी उपसर्ग। मैं इसको लिख भी देती हूँ, इसे विदेशी उपसर्ग कह लो ठीक है, विदेशी या आगत उपसर्ग में ही आएगा ये, ये मैंने लिख दिया है अंग्रेजी के उपसर्ग। ठीक है, तो आइए देर न करते हुए देखते हैं। जैसे पहला उपसर्ग है सब, बहुत बहुत प्रसिद्ध। ठीक है, सब, सब का अर्थ होता है अधीन या नीचे, यानी किसी के अधीन काम करना, किसी के नीचे काम करना, लोअर में। ठीक है ना, तो ये जैसे सब इंस्पेक्टर होते हैं, तो एक तो सीनियर इंस्पेक्टर होते हैं, एक होते हैं वे, लेकिन सब इंस्पेक्टर जो होते हैं वो कई होते हैं। ठीक है ना, जो, जो सीनियर इंस्पेक्टर होते हैं उनके अंडर में काम करते हैं। ठीक है, तो सब इंस्पेक्टर हो गए। सब सब्जेक्ट, सब सब्जेक्ट होता है, एक मेन होता है, उसके साथ जो सब सब्जेक्ट होते हैं उनको सब सब्जेक्ट, सहायक सब्जेक्ट जो होते हैं उनको सब सब्जेक्ट कहा जाता है। सब जज, सब जज का मतलब जो मुख्य जज होते हैं उनके साथ काम करने वाले जज जो होते हैं उन्हें सब जज कहा जाता है। ठीक है, सब रजिस्टर हो गया, एक मुख्य रजिस्टर होता है, उसके सहायक कई सारे रजिस्टर होते हैं। सब कमेटी होती है, ठीक है, कमेटी, सब कमेटी का मतलब होता है एक तो कोई है जो मुख्य है और ये और लोग जो हैं सब कमेटी जो है ये सभी मिल करके उनकी मदद करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद दूसरा इसका बहुत ही प्रसिद्ध अंग्रेजी का उपसर्ग है हाफ। कहते हैं ना half plate, half pant, half T shirt, है ना, हाफ शर्ट, हाफ स्वेटर, है ना, और हाफ टाइम, हाफ टाइम काम करना, है ना, हाफ टिकट, यानी कि जैसे छोटा बच्चा होता है तो उसका हाफ टिकट लगता है, है ना, हाफ रेट आधे दाम में, हाफ रेट का मतलब आधे दाम में, ये सब आप समझ ही रहे हैं, इसे बताना नहीं है, तो ये बहुत प्रसिद्ध है हाफ। उसके बाद है वाइस, हम कहते हैं ना वाइस चांसलर, वाइस चांसलर इसका अर्थ होता है सहायक या भाभी, सहायक या भाभी यानी सहायता करने वाला या भविष्य में होने वाला। जैसे कहते हैं वाइस प्रिंसिपल, तो वाइस प्रिंसिपल का मतलब होता है कि जो मेन प्रिंसिपल है उसकी सहायता करते हैं और उनकी अनुपस्थिति में जो भी वो प्रिंसिपल का काम होता है वो वाइस प्रिंसिपल करता है। और उन, जिस दिन वो रिटायर हो जाएगा उनके बाद जो वाइस प्रिंसिपल होगा वो मुख्य प्रिंसिपल बन जाएगा, उसे वाइस प्रिंसिपल कहते हैं। ऐसे ही सबके लिए है ये, देखिए vice principal, vice chancellor, vice president, vice prime minister, है ना, सबके लिए। प्रेसिडेंट कौन होते हैं? राष्ट्रपति होते हैं, मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है ना। तो सबके चांसलर कौन होता है? जिसको जो है चार्ज दिया हुआ होता है, ठीक है ना, चार्ज दिया होता है, हुआ होता है, वो चांसलर होता है, ठीक है। तो ऐसे ही सबके लिए ये है कि इनके एक अपने नीचे अंडर में काम करने और इनके नीचे काम करने वाले होते हैं जो उनकी अनुपस्थिति में उनका काम देखते हैं, और जब वो रिटायर हो जाते हैं या हट जाते हैं तो उनकी अनुपस्थिति में उनका काम करते हैं।
ठीक है, ये हो गया। उसके बाद चौथा है डिप्टी। हम लोग प्रयोग करते रहते हैं कि हमें पता नहीं होता ये कौन सी भाषा का। जैसे है डिप्टी, डिप्टी भी, डिप्टी का अर्थ भी सहायक होता है, ठीक है। जैसे डिप्टी सीएम, डिप्टी सीएम कौन है हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में? केशव प्रसाद मौर्य है ना, डिप्टी सीएम है केशव प्रसाद मौर्य। मेन सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ, हमारे प्रदेश के, जानते हैं ना सभी लोग, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद है डिप्टी कलेक्टर। जो कलेक्टर साहब होते हैं उनके सहायक एक होते हैं, उन्हें डिप्टी कलेक्टर कहा जाता है। उनकी अनुपस्थिति में वो उनका काम करते हैं। डिप्टी रजिस्टर हो गया, ठीक है ना, और डिप्टी मिनिस्टर हो गया। ये सभी के सभी एक ही चीज़ें हैं, सबको समझ लो ऐसे ही, ठीक है। उसके बाद पांचवा है हेड। सब लोग, हम लोग बहुत प्रयोग करते रहे हेड, हम हेड हैं, वो हेड हैं, लेकिन हमें पता नहीं है कहाँ से आया, कौन सा शब्द है, है ना। हेड का मतलब होता है मुख्य, हेड माने मुख्य। तो ये जैसे हेडमास्टर, यानी कि जिस स्कूल में वो है वो वहाँ का हेड है, हेडमास्टर है, मतलब सबसे बड़ा वही है, ठीक है, मुख्य मास्टर है वो। हेड मुंशी हो गया, हेड क्लर्क हो गया, सबसे बड़ा वाला क्लर्क जो है, ठीक है। हेड कांस्टेबल हो गया, हेड कांस्टेबल का मतलब कांस्टेबल माने सिपाही है ना, और उनका जो सबसे बड़ा होता है हेड कांस्टेबल, उसको कहा जाता है, ठीक है, सीनियर। उसके बाद चौथा है चीफ। चीफ का अर्थ होता है प्रमुख, यानी चीफ मिनिस्टर। आप बताइए चीफ मिनिस्टर कौन है? मुख्यमंत्री को कहा जाता है चीफ मिनिस्टर। चीफ इंजीनियर, ये भी वही हो गया है ना। Chief secretary, chief lawyer, lawyer वकील, सेक्रेटरी सेक्रेटरी होता है, इंजीनियर होता है, लॉयर वकील हो गया, मिनिस्टर मंत्री हो। तो ये सभी के सभी क्या हैं? मुख्य जो हैं, प्रमुख, प्रमुख जिसे कहते हैं वो उनका पद है, है ना। अब ये सभी देख लीजिए, प्रमुख पद है। उसके बाद सातवां है जनरल। जनरल, जनरल हम हमेशा general medical store, general store है ना, करते रहते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता ये है कहाँ से, है ना। तो जनरल का अर्थ होता है प्रधान या सामान्य। जनरल माने प्रधान या सामान्य, जैसे जनरल सेक्रेटरी, ठीक है, यानी सामान्य सेक्रेटरी या फिर प्रमुख प्रधान सेक्रेटरी, ठीक है ना। जनरल डायर, ये उनका नाम हुआ करता था अंग्रेजों का, ऐसे करके। जनरल मैनेजर, ये या तो प्रमुख, प्रमुख मैनेजर है, मेन मैनेजर है, या फिर ये सामान्य मैनेजर है। जनरल इंश्योरेंस, यानी कि सामान्य जो एक बीमा कराया जाता है वो ज-, उसे जनरल इंश्योरेंस कहते हैं, ठीक है ना। तो ये सभी के सभी जनरल क्या हो गया, अब इसके साथ लगा हुआ है, आप सोचोगे कि ये उपसर्ग है, चार अक्षर का कोई उपसर्ग होता है? जी हाँ, चार अक्षर का उपसर्ग होता है, ये उपसर्ग है लगा हुआ, ठीक है।
उसके बाद मैंने ये, ये आठवां लिखा एक्स। एक्स एक्स का अर्थ होता है मुक्त या स्वतंत्र, कहते हैं ना स्वतंत्र प्रभार, हिंदी में उसे स्वतंत्र प्रभार कहा जाता है, अंग्रेजी में उसे यक्ष कहते हैं, ठीक है ना। तो यक्ष, देखिए यक्ष कमिश्नर, यक्ष कमिश्नर माने मुक्त कमिश्नर, जो कमिश्नर है वो स्वतंत्र है, वो कोई भी निर्णय ले सकता है, ठीक है, उसे यक्ष कमिश्नर कहते हैं। यक्ष प्रिंसिपल, ठीक है, वो स्वतंत्र है, मुक्त है अपने आप में। एक्स यक्ष स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो मुक्त होते हैं, उन्हें कार्यभार जो भी सौंपा हुआ होता है वो स्वतंत्र होते हैं उसे करने के लिए, है ना। और एक्सप्रेस, एक्सप्रेस का मतलब क्या होता है, कहते हैं ना कई सारी एक्सप्रेस यानी छूट गई तो चली ही जाएगी, या प्रेस जो होता है वो एक्स होता है, फ्री होता है, उसको कोई रोक टोक नहीं होता है, ठीक है ना, समाचार पत्रिका वगैरह निकालने के लिए। तो ये मैंने कुछ मेन मेन मुख्य मुख्य छांट करके इसमें लिखा था जो हमेशा प्रयोग होते हैं, ये प्रमुख प्रमुख जो है उपसर्ग हैं। आ, कोई ज़्यादा और भी बहुत सारे हैं पर मैंने उनको ना लेकर के जो प्रमुख प्रमुख उपसर्ग थे इनको लिया हुआ है, और ये ही प्रमुख है, यही पूछे जाते हैं और नहीं पूछे जाते हैं, तो मैंने इन्हीं को ही रख लिया है। ये आठ हैं संख्या में और मैंने इनका उदाहरण भी करके बता दिया। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जिस भाषा का उपसर्ग होगा उसी का मूल शब्द होगा, या फिर जिस भाषा का मूल शब्द होगा उसी भाषा का उपसर्ग होगा। अगर संस्कृत का मूल शब्द है तो संस्कृत का उपसर्ग लगेगा, हिंदी का मूल शब्द है तो हिंदी का उपसर्ग लगेगा, विदेशी मूल शब्द है तो विदेशी उपसर्ग लगेगा, उर्दू फारसी है तो उसमें उर्दू, अरबी फारसी है तो उसमें उर्दू का उपसर्ग लगेगा, ठीक है। और यदि अंग्रेजी का मूल शब्द है तो उसमें अंग्रेजी का उपसर्ग लगेगा। तो ये आठ मुख्य मुख्य जो है उपसर्ग थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, पढ़ते रहिए मेहनत से, और अगर ठीक लगता है तो शेयर कीजिए सबके पास, जितना हो सके शेयर कीजिए कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ख़ुद भी मेहनत से पढ़िए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।